प्रेंड्स बेलकम बेक टूमाई यूट्टुब चैनल ए यार प्योपी डिजाइन में आपका स्वागत है जैसा कि आप जानते हैं मैं हमेशा आपके बीच में प्योपी डिजाइन की मार्किंग की वीडियो लाता रहता हूं और उसकी जानकारी में आप से सेर करता हूं तो आज मैं जिस जी जैन के बारे मैं आपसे बात करने वाला हूं आप स्क्रेंग पर देख पा और आपको अच्छी तरी किसे समझाऊंगा कि कैसे बनाएंगे चीक है सिंपल सा है बस आपको इसमें सबसे पहले दो सरकल बनाना है ठीक है तो जितना रिंग रखना होगा बीच में दोनों तरब से यह मार्किंग आप कर लिजेगा इसी तरह किसी मार्किंग कर लेंगे उसके बाद क्या करेंगे हम कि कि कितना बड़ा हमें सरकल बनाना है वो ची रख लेना है यहां पर मार्किंग कर लेना है ठीक है ठीक है अब यह टोटल कितना है यहां से और यह वाली मार्किंग आप लेंगे हम ठीक है तो यह आगे आपका साथ फीट और तीन इंज ठीक है तो हम इसका आधा मार्किंग यहां पर कलेंगे उसके बाद यहां पर रखेंगे फर्मा और यहां पर मिलाएंगे देख लिजी इसके बाद एक सर्क्रम ऐसे घुमा देंगे ठीक देख लिजी इसके बाद हम इस वाले पे आएंगे यह फर्मा लेकर करके और यहां पर रखेंगे और यहांसे इससे मार्किंग कर देंगे और यहां पर मिलाएंगे ओर यह शिले देख लिए कि अब यह दो स्वार कि घुमा दिया इसके बाद क्या करेंगे अब यह दिन्ग हमारी है एक फिट करमाल लीजिये एक्जामपल तो यह एक फिट का जगह है फिर इस वाले मार्किंग पर रखेंगे देख लिजी इस वाले पर ठीक है उसके बाद इसको ऐसे घुमा देंगे उधर भी जाएंगे और घुमा देंगे ऐसे ही देख लिजी यह हो गया आपका अब इसके बाद या करेंगे बीच में हम एक सर्कल घुमाएंगे ठीक है काफी चौड़ा रिंग रंखेंगे इसका ठीक है यह जो रिंग है यह थोड़ा हमारा चौड़ा रहेगा चौड़ाई को श्यापसियों को समझ रख लगाट क्या करेंगे यहाँ पर यह याप मार्कींग करेंग गया से या जो एक सरकल इसके थोड़ा दो इंच बढ़ा लेंगो उसको चुड़कर आ बहुंदी इसको बड़ा रखेंगे यह वाला सरकल ठीक है अब इसके बाद का यहां पर आएंगे और एक बीच में रिंग बनाएंगे ठीक है इन दोनों का यह जो साइज रहेगा इसका आधा ठीक है तो यहां से मार्किंग करेंगे ऐसे ठीक है यहां तक इसे इन दोनों का आधा कर लेंगे यह मार्किंग और इस मार्किंग का आधा रखके पहले हम यहां पर एक मार्किंग कर देंगे ऐसे ठीक है जो सरकल यह साइज का ठीक है जिस साइज से तो यहां पर आएंगे और यहां से ऐसे मार्किंग कर देंगे छे भाग वाला ठीक है द बभब यह पॉइंट पर मिलाएंगे ठीक और यहां पर मार्किंग ठीक देख लिझे और आएसे आप यहां से चार्ड रेंगे यहां पर और यह वाला यहां से ऐसे पीखि लीचाम इसको रहें किया आगे वालण credit कि यहां से अब जो हमारी फॉ further जाएगा यहाँ पर पूरा यह खाली हो जाएगा फिर ठीक देख लिए ऐसे हैं चीछा उसके बाद यह मार्कें हमारी हड़ जाएगी है तो दिख लिए मार्कें हमारी कंप्लीट हो गई ठीक है और यह जो हमारा रूम का साइज है यह हमने यह 10 दस फीट रखा था यहां पर और यह हमारा सोला फीट का ठीक है थोड़ा लंबिम बना हुआ है दस गुड़े सोला में अगर आप चाहते हैं इसको यह वाला आपका बारा फीट में बनेगा तो अराम से बन जाएगा ठीक है क्योंकि आपका यहां से मार्किंग रख करके जितन अगर देख लेजी इसी तरीके से यह जाएं बना हुआ है ठीक है तो देखे दोस्ति यह जाएं हमारी कंपलीट हो गई ठीक है इसको सबसे आसान तरीके मैंने आपको बता दिया है कि बस दो सरगल आपको घुमाना है अगर यह रिंग जितनी बन रही है तो इधर से चलेंटर से चीए चलें चीरें से तो चुट यह कंपलीट होगई है और मैं असानी लाइने तरह के से आपको समझा लिए कि कैसे इसको कुंकरेंग तो मैं उम्म्हीत करूंगा इसमें आप समझ गया हुंगे ये सिर्फ दो सर्व क्या है और आसानीचे यह बन गया है तो वीडियो पसंद तो वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट करके हमें जरूर बता हमें किसे लगती है तो सुक्रिया नेक्स्ट वीडियो के लिए